तो फ्रेंड आज मैं बात करूंगा redmi mobile phone के हॉटस्पॉट में कैसे आप डेटा लिमिट सेट कर पाएंगे एंड उसके साथ साथ आप device limit and device block भी कर पाएंगे। आपके पास रियलमी का मोबाइल फ़ोन है तो मैंने उसको important 20 tips and trick का वीडियो बना के रखा, जिसमें मैंने ए पार्ट भी कवर किया, तो आप लोग वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, ठीक है। सो हेलो फ्रेंड, मेरा नाम नजमुल खान, आप सब लोगों का हमारा चैनल crush of curiosity में स्वागत है।
तो फ्रेंड मैं आप लोगों को अपना redmi note 9 Pro में सेटिंग दिखाऊंगा। आप चाहे तो आपका रेडमी का जो भी मोबाइल है सब में सेटिंग सेम है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सेटिंग में चले जाते हैं। मेरे यहाँ पे यूआई वर्जन है 12.01, ठीक है। सभी यूआई में मोर और लेस सेटिंग सेम है। इसको बैक कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे हम लोग जो पोर्टेबल हॉटस्पॉट है इसमें जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा वन टाइम डेटा लिमिट। तो सिंपल से इसके ऊपर टैप करना है एंड टैप करने के बाद यहाँ पे जो वन टाइम डेटा लिमिट है इसको ऑन करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे आप अपने हिसाब से साइज को सेट कर पाएंगे, इसको कस्टमाइज कर पाएंगे। ऐसे करके आप अपना Hotspot Data Limit को सेट कर पाएंगे, ठीक है। And friend device block and device limitation के लिए आपको बैक पे आना पड़ेगा। एंड बैक पे आने के बाद फ्रेंड यहाँ पे एक ऑप्शन है कनेक्टेड डिवाइस करके, सिंपल से इसके ऊपर टैप करेंगे तो यहाँ पे पहले ही ऑप्शन है limit of connected device and उसके बाद ब्लॉक लिस्ट है। तो लिमिट ऑफ कनेक्टेड डिवाइस में जाएंगे तो फ्रेंड यहाँ पे अनलिमिटेड से लेकर 6 तक सब मिल जाएगा। तो अपने हिसाब से आप यहाँ पे डिवाइस को सिलेक्ट कर पाएंगे। तो फ्रेंड आप अपना किसी भी कनेक्टेड डिवाइस को ब्लॉक करने के लिए यहाँ पे जो कनेक्टेड डिवाइस इसको सिंपल से टैप करेंगे एंड यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया तो आप ओके कर देंगे तो ये ब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद आप ब्लॉक लिस्ट पे जाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा, फिर आप अनब्लॉक भी कर पाएंगे। इसके ऊपर फिर से टैप करेंगे, ओके करेंगे तो ये अनब्लॉक भी हो जाएगा, ठीक है। ऐसे करके आप अपना किसी भी कनेक्टेड डिवाइस को ब्लॉक अनब्लॉक कर पाएंगे, ओके।
तो फ्रेंड आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।